So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड और REC लिमिटेड की। साथ ही यहाँ पर बात होगी एक ऐसे शेयर की जो देने जा रहा है dividend, साथ ही एक बोनस शेयर को भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो यहाँ पर आप देख सकते हो Indian Oil Corporation Limited 82.65 rupees के अराउंड यहाँ पर क्लोजिंग देता हुआ नज़र आया है। वही अगर देखा जाए तो स्टॉक में गिरावट रही है 0.65 पर रुपीज़ की। वही अगर देखो तो स्टॉक में कुछ इंपॉर्टेंट टारगेट्स हैं, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं जिन्हें डिस्कस हम करेंगे। यहाँ पर आगे बढ़े तो शेयर में आप देख सकते हो फाइव डेज़ में अच्छे रिटर्न है, दो रुपये तक की रैली। एक महीने की बात कर लें फोर पॉइंट नाइन्टी फाइव रुपीज़ तक की रैली हमें देखने को मिलती है। वही आगे बढ़े तो यहाँ पर आप देखोगे तो सिक्स मंथ में ट्वेल्व पॉइंट फिफ्टी फाइव रुपीज़ तक की एक अच्छी रैली भी हमें देखने को मिल जाती है। स्टॉक ने यहाँ पर एक अच्छा ब्रेकआउट दिया है। ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में एक अच्छा रैली भी हमें आगे कंटिन्यू होती हुई नज़र आ सकती है और इस लेवल का भी हमें वेट करना है एक ब्रेकआउट का। ये लेवल भी अगर ब्रेक हो गया तो स्टॉक में कंटिन्यू एक अच्छा मोमेंटम नज़र आ सकता है। न्यूज़ की बात कर ले तो एनटीपीसी और IOC, यहाँ पर आईटीसी की एक डाइवर्सिफिकेशन स्ट्रैटेजी है जिस पर एक काम करेंगे जो है क्लीन फ्यूल के लिए। फिर उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो Indian Oil rupees thousand crore plan to make green jet fuel as a global supplies run short. तो यहाँ पर आप देखोगे तो IOC लेंजा जेट के साथ एक यहाँ पर जो जेट फ्यूल होता है उसे बनाने का काम करेगा, ग्रीन जेट फ्यूल जिसे कहा जाता है। और वही अगर देखें तो IOC अपनी जो यहाँ पर एक रिफाइनरी है जो नॉर्थ नॉर्थ दिल्ली में यहाँ पर है, पानीपत पानीपत में वो स्थित है। और वही अगर देखें तो ये बिल्कुल थाउजेंड करोड़ का इन्वेस्टमेंट वहाँ पर करने वाली है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो गवर्नमेंट डेनिस IOC डायरेक्टर, जो गवर्नमेंट है जो IOC के डायरेक्टर है, एचआर है, रंजन कुमार मोहापात्रास, तो उनका जो यहाँ पर एक्सटेंशन है उसे गवर्नमेंट की ओर से यहाँ पर डैनिट कर दिया गया है। तो एक चीज़ यहाँ पर नज़र आती है क्योंकि यहाँ पर अगर देखें तो आने वाले कुछ दिनों तक वो यहीं पर जो डायरेक्टर है ह्यूमन रिसोर्सेज के और रहने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं, वॉल्यूम की बात कर ले तो लास्ट ट्रेडिंग सीजन वॉल्यूम बिल्कुल कम रहा, 67 लाख के अराउंड तक की ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल जाती है। एस्टरडे की बात करें तो दो करोड़ के अराउंड का ट्रेड वैल्यू है और 69 लाख का है कॉमन एंड डिलीवरी।
यहाँ पर बात कर ले तो 96 परसेंट लोगों की ओर से IOC में बाय करने के लिए कहा जा रहा है। तो एक पॉजिटिव चीज़ ये हमें दिखाई दे देती है और फोर परसेंट लोग ये हैं जो इसमें नेगेटिव है। तो आप भी इसमें पॉजिटिव रह सकते हो क्योंकि 96 परसेंट लोग इसमें टोटली आपको पॉजिटिव नज़र आने वाले हैं। फिर बात कर लेते हैं IOC में बिल्कुल डिविडेंड का अनाउंसमेंट होगा। अनाउंसमेंट होने वाला है 16 मई 2023 को, क्योंकि IOC के ऑडिटेड रिजल्ट्स भी अनाउंस हो गए, साथ ही फाइनल डिविडेंड भी। तो यहाँ पर रिजल्ट्स के साथ साथ डिविडेंड भी मिलेगा, तो आपको बिल्कुल रेडी रहना है। फिर बात कर लें तो कितना डिविडेंड मिल सकता है और कब तक मिल सकता है वो अगर देखा जाए तो IOC ने फरवरी में हर साल डिविडेंड देता है, पर इस बार कोई भी डिविडेंड का अनाउंसमेंट नहीं हुआ। तो कंपनी की ओर से यहाँ पर इंटरिम डिविडेंड का अनाउंसमेंट हो सकता है। बट वही अगर देखें तो कंपनी पहले फाइनल डिविडेंड दे रही है, फिर इंटरिम डिविडेंड दे सकती है। लेवल्स की बात कर लें तो यहाँ पर आप देखोगे तो IOC अब एक साइडवेज मोमेंटम बता रहा है, पर अगर ब्रेकआउट मिल जाता है तो स्टॉक में एक अच्छी रैली भी हमें देखने को मिल सकती है। उसके बाद अगर देखो तो यहाँ पर एक ट्रेड लाइन में बना देता हूँ। इस ट्रेड लाइन के बिहाफ पर स्टॉक अब अगर देखा जाए तो अभी भी सपोर्ट ले रहा है, तो यहाँ से ये नीचे की ओर आया है और यहीं से ऊपर की ओर तक के मोमेंटम भी ये बता सकता है। पहले तो ये सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न क्रिएट किया, ब्रेकआउट के बाद ऊपर गया और यहाँ से मोमेंटम रहे, फिर स्टॉक यहाँ से एक अच्छा मोमेंटम बता सकता है। यहाँ पर आप देखोगे तो पहले ये साइडवेज कंसोलिडेट इसने किया, ब्रेकआउट के बाद शेयर ने एक अच्छी रैली बताई, फिर एक ब्रेकआउट मिला, फिर एक अच्छी रैली बताई और अब ये सस्टेन करने की कोशिश करेगा क्योंकि ये जो ट्रेड लाइन है एक इंपॉर्टेंट ट्रेड लाइन है और इसका ब्रेकआउट मिला है। ये ट्रेड लाइन इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है वो हम आगे देखेंगे, बट उससे पहले आप एक चीज़ ध्यान में रखना है कि स्टॉक में आप बिल्कुल पॉजिटिव रह सकते हो क्योंकि यहाँ से ब्रेकआउट मिल चुका है और यहाँ से अब रिजेक्शन ले रहा है, बट इस चीज़ का भी ब्रेकआउट मिलेगा जब ये यहाँ पर सस्टेन कर लेगा। तो अगेन यहाँ पर सपोर्ट लेने आने वाला है, 82 के अराउंड तक का लेवल हो सकता है या फिर उससे भी नीचे का, तो यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जाएगा। और जैसे मैंने बताया कि ये ट्रेड लाइन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर आप देखो स्टॉक में यहाँ से गिरावट है, यहाँ से गिरावट है और यहाँ से, और यहाँ पर फाइनली स्टॉक में ब्रेकआउट मिल रहा है और इसी ब्रेकआउट के साथ शेयर ऊपर की ओर के मोमेंटम बता सकता है। यहाँ पर सपोर्ट आप देख सकते हो, कई बार इसने सपोर्ट भी ले लिया है, तो बिल्कुल अभी ऊपर की ओर जाने के लिए रेडी है। आगे बढ़ जाते हैं, आगे अगर देखें जो शेयर है उसका नाम है REC limited. तो रैक लिमिटेड की अगर बात कर ले तो स्टॉक ने आज भी गिरावट बताई है। REC limited में 132.70 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग देखने को मिल जाती है, 4.20 रुपीज़ के अराउंड। यहाँ पर शेयर में हमें गिरावट नज़र आ रही है 3.07% के बेसिस पे। यहाँ पर अगर हम बात कर ले तो रैक लिस्ट REC ने यहाँ पर लगभग 750 मिलियन डॉलर के ग्रीन बॉन्ड्स यहाँ पर लिस्ट किए हैं IFSC stock exchanges में।
जो अगर आप देखोगे तो ओवर सब्सक्राइबेड हो गया है 3.5 मल्टी यहाँ पर गुना ये यहाँ पर सब्सक्राइब किया गया है। लगभग 161 इन्वेस्टर्स ने यहाँ पर इसमें पार्टिसिपेट किया। और वही जो सेकंड न्यूज़ है, रेलिगेयर ब्रोकिंग फर्म की ओर से 148 रुपीज़ तक का टारगेट दिया जा रहा है। इनकी ओर से बिल्कुल स्टॉक में बाय करने के लिए कहा जा रहा है। उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे जो गौरव बिस्सा हैं, जो इंक्रेड इक्विटीज़ की ओर से आते हैं, उनकी ओर से आने वाले एक या दो महीने में उन्हें लग रहा है कि 145 रुपीज़ तक का टारगेट इसमें अचीव हो सकता है। फिर आप देखोगे तो 93 परसेंट लोग हैं जो यहाँ पर आरईसी में बाय करने के लिए और 7 परसेंट लोग हैं जो सेल करने के लिए कह रहे हैं। लेवल्स की बात कर लें तो स्टॉक में यहाँ से कई बार अपसाइड डाउन मोमेंटम हुए हैं। लास्ट ट्रेडिंग मोमेंट सीजन की बात कर ले तो यहाँ से लग रहा था कि ब्रेकआउट लेके ऊपर की ओर जाएगा, बट सडनली मार्केट गिरा और यहीं से एक फॉल आ गया और एक राइजिंग वेस्ट टाइप पैटर्न भी यहाँ पर फॉर्म हो रहा था। बट वही आप देखो तो स्टॉक में कहीं ना कहीं एक गैप अप हुआ था। इस गैप अप के गैप अप के बिहाल पर ही इसने गैप को फिल किया और यहाँ से अब एक रिवर्सल आ सकता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। अब बात कर लेते हैं कुछ डिविडेंड और बोनस शेयर्स की। यहाँ पर वेरेनियम क्लाउड लिमिटेड पहला शेयर है, आईटी सर्विस एंड कंसल्टिंग है। Eight hundred and two point eighty five rupees के अराउंड आप क्लोजिंग देख सकते हो। Forty four forty two point twenty five rupees के अराउंड तक की गिरावट है। वही आप देखो वन एच टू वन का बोनस है और साथ ही स्टॉक 9 मई 2023 को एक्स बोनस डेट भी आपको देखने को मिल जाएगी। फिर बात आ जाती है सुप्रीम पेट्रोकेम लिमिटेड की, स्पेशलिटी केमिकल सेक्टर का शेयर है। Three hundred and seventy eight point fifteen rupees के अराउंड क्लोजिंग है। वही आप देख सकते हो सात रुपये पर इक्विटी शेयर का फाइनल DIVIDEND भी कंपनी की ओर से दिया जा रहा है। सत्ताईस जून 2023 से आप पहले आपको बाय करना होगा। आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। Thank you.